नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM HUB में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया जल्दी से जाओ और सब्सक्राइब करें, तो बाजू में जो बेल आइकन है उसे जल्दी से प्रेस करें ताकि CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट आपको इस माध्यम से जल्दी मिल सके। जिन्होंने मेरा फेसबुक और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो जल्दी से चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आज हम सबसे महत्वपूर्ण बात पर चर्चा कर रहे हैं कि जो हमें छत्तीसगढ़ में हमें किस बुक से पढ़ना है और किस बुक से नहीं पढ़ना है। क्योंकि देखिए, छत्तीसगढ़ के लिए बहुत सारी बुक तो आती है, परंतु कोई भी ऑथेंटिक बुक नहीं रहती, तथ्यों का अभाव रहता है, कभी-कभी गलत छपे रहते हैं। तो आप जो मैं आज बुक बताऊंगा उसको आप ज़रूर रखिए अपने पास और उसे पढ़िए, क्योंकि वो बुक बहुत ही महत्व और हर जो CGPSC या cgvyapam की तैयारी करते हैं उनके पास वो बुक रहना चाहिए और उसे पढ़ना चाहिए आप सभी को। आप एक बार उस बुक को पढ़िए और आपको 10 बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं, आप उसी बुक में हर एग्ज़ाम में उसी बुक से आते हैं। साथ ही साथ देखिए, जनजाति की जो बुक है जो मैं आपको बताऊंगा आगे, उसमें आप देखिएगा उस बुक को तो खरीदी, अगर आप मिलती है तो उससे भी आप खरीद सकते हैं। साथ ही साथ जैसे कि उसकी जो साइट है वो भी मैं आपको आने वाले दिनों में बताऊंगा कि वहाँ से आप साइट में जाके आप उस जो बुकलेट आती है अलग-अलग जनजाति की, आप उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ देखिए, जो नए स्टूडेंट हैं उनको मैं यही कहूँगा कि आप सबसे पहले इन बुकों को पढ़ें, अन्यथा आप दूसरी जो बुक है उनको पढ़ते पढ़ेंगे ज़रूर, परंतु आपका जो माइंड है वो क्लियर नहीं हो पाएगा। इसी कारण आप बेसिक से वो सब चीज़ें पढ़ें वहाँ से, तो आप लोग उस चीज़ों को पढ़ेंगे तो वो चीज़ें वहाँ से क्लियर हो जाएंगी। साथ ही साथ देखिए, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि हम जब भी पढ़ते हैं, अगर हम पढ़ते हैं और अगर हम सुनते हैं तो हमारा जो ऐसा बताया जाता है, वैज्ञानिक लोग ऐसा बोलते हैं भाई कि जो हम सुनते हैं उसमें हम ज़्यादा ग्रहण कर पाते हैं। तो इसीलिए मैं आपको यही बोलूँगा कि आप कोई ना कोई कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं, कोई भी आप एक बार कोचिंग ज़रूर करें। देखिए, ये जो CGPSC है, cgvyapam है, ये कोई अ, ऐसा नहीं कि आप जो कॉलेज के विद्यार्थी या स्कूल के विद्यार्थी में पढ़े उतने चीज़ें पढ़े और उतनी चीज़ें पढ़ के पास हो जाए, ऐसी कुछ भी चीज़ नहीं है। आपके पास दो चीज़ होनी चाहिए, एक सबसे पहले आपको अनुभव और दूसरा आपको पढ़ाई। अगर आपके पास अनुभव नहीं है और आप पढ़ते जाएंगे तो आपका एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। अगर आप सिर्फ अनुभव के दम पर निकालना चाहेंगे तो भी आपका एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। आपको दो चीज़ें ज़रूरी है, एक तो आपका अनुभव और एक आपका पढ़ाई। दोनों चीज़ आप अप्लाई करें और आप बिल्कुल जो है सफलता की सीढ़ियाँ आपके पास रहेंगी। तो देखिए, मैं ये चीज़ बता रहा हूँ कि जो बुक मैं आपको बताऊंगा उस बुक के साथ साथ भी और भी बुक है मार्केट में, चाहे तो आप ले भी सकते हैं, परंतु जो ऑथेंटिक सोर्स है, जहां जैसे कि आप CGPSC या cgvyapam में एग्ज़ाम दिलाएंगे, अगर आप दावा पत्ती लगाएंगे तो वहां पे उस बुक की जो है वो मान्यता होती है। साथ ही साथ आप क्या करेंगे, जो मैं भी बुक बताऊंगा उसके साथ साथ आप एक ऑब्जेक्टिव बुक भी खरीद सकते हैं। ऑब्जेक्टिव बुक बहुत सारी रहती है, परंतु देखिए अभी जो हरिराम पटेल सर जी ने 2021 का जो बुक निकाला है वो बहुत ही अच्छा है और आप उस बुक को खरीद सकते हैं। पहली बात तो आप ऑब्जेक्टिव बुक ज़रूर खरीदें, पहली बात। और दूसरी बात, जो आप जैसी जो नए स्टूडेंट है उनको नहीं पता रहता है या वो जो कोचिंग नहीं कर पा रहे हैं या कोचिंग कर पाने में असमर्थ है तो वो बुक ले सकते हैं। साथ देखेंगे अगर आप साथ ही साथ हरिराम पटेल सर की जो छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन की बुक है, जो नई स्टूडेंट है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, उसको भी आप रख सकते हैं। रखने का मतलब यह है कि देखिए वहाँ पे आप चीज़ बुक रखेंगे तो आपको जो भी टॉपिक आप पढ़ेंगे आप एक बार उस बुक को देख लीजिएगा और उसके बाद पहले आप अपना टॉपिक पढ़ें और उसके बाद फिर उस बुक को देखें। वहाँ पे आपको ये मालूम चल जाएगा कि कौन-कौन से प्रश्न कब कब कौन-कौन से एग्जाम में पूछे हुए हैं। तो आप ये बहुत ही अच्छी बेनिफिट रहेगी आपके लिए। तो आप एक हरिराम पटेल का, हरिराम पटेल सर जी का बोलना चाहिए ऑब्जेक्टिव बुक और छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का, ये दोनों बुक आपके पास रहना ही चाहिए। साथ ही साथ जो मैं आपको बुक बताऊंगा वो तो आपके पास उससे आप विस्तारपूर्वक अच्छे से पढ़ सकते हैं। चलिए देखते हैं हम आज के कौन-कौन सा बुक है।
तो देखिए ये है छत्तीसगढ़ की जो पुस्तकें हैं उसको पढ़ना है आपको। इतनी सारी पुस्तक है, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच पुस्तक है और ये पांचों पुस्तक को अभी आपको सभी को पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि देखिए बहुत सारी पब्लिकेशंस की बुक आती है छत्तीसगढ़ के लिए, परंतु ये जितनी भी बुक है ऑथेंटिक बुक है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो बुक है ऑथेंटिक बुक है। अगर आप इसमें से दावा आपत्ति लगाएंगे तो दावा पत्ती लगाने के लिए यही बुक काम आती है, क्योंकि ये जो है छत्तीसगढ़ राज्य ग्रंथ अकादमी, छत्तीसगढ़ राज्य ग्रंथ अकादमी की जो है वो बुक है। तो आप सब क्या बोल सकते हैं इसका, अगर आप सभी को अगर ये बुक मिल रही होगी तो इसे ज़रूर खरीदिए। तो चलिए हम एक एक करके बात करते हैं कि इस बुक के बारे में क्या है, कैसा है। तो चलिए जल्दी से देखते हैं। छत्तीसगढ़, ये है छत्तीसगढ़ राज्य हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक है। और अब अगर हम इसके जो यहाँ पे देखेंगे, ये 2017 का एडिशन है। ये मूल्य जो है वो तीन सौ बीस रुपये है। और यहाँ पे इसके बाद जो है इसका कोई अपडेट अपडेट नहीं हुआ है। और ये यहाँ पे आपको तीन सौ बीस रुपये है, इसमें आपको बहुत डिस्काउंट मिल जाएगा। पहली बात, अगर हम इसके आ, बोलना चाहिए इंडेक्स की बात करें तो देखिए इंडेक्स में आप देखेंगे छत्तीसगढ़ एक दृष्टि, छत्तीसगढ़ का इतिहास, पुरातात्विक खनन, भूगोल, अर्थव्यवस्था, पर्यटन, जनजाति, छत्तीसगढ़ अनुसूचित जाति, सांस्कृतिक स्वरूप, छत्तीसगढ़ का साहित्यकार, छत्तीसगढ़ साहित्य, ऐतिहासिक और छत्तीसगढ़ जनसंख्या। इस प्रकार से आप देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारा बोलना चाहिए इसका क्या है, एक एक छोटा छोटा रूप दिया गया है। जैसा कि आप देखेंगे कि देखिए ये बुक जो है, ये बुक में छत्तीसगढ़ का भौगोलिक अध्ययन है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का भूगोल भी यहाँ पे आपको समग्र छत्तीसगढ़ ये वाली बुक में मिलेगा, परंतु अगर आपको विस्तार पूर्वक पढ़ना है तो आप इस बुक से पढ़ सकते हैं। इसके बाद देखिए अगर हम इसके छत्तीसगढ़ के इतिहास की बात करें तो छत्तीसगढ़ के इतिहास के लिए ये बुक है, ये जो कि बुक है। और यहाँ पे भी देखिए छत्तीसगढ़ का इतिहास दिया हुआ है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लेकिन आपको अगर डीप नॉलेज चाहिए तो आपको ये बुक पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ की जनजाति के बारे में तो देखिए यहाँ पे जनजाति के बारे में लिखा है छत्तीसगढ़ जनजाति, तो ये छत्तीसगढ़ की जनजातियों की भी एक बुक आती है। अगर आपको डिटेल जो चीज़ चाहिए तो आप यहाँ से मतलब पढ़ सकते हैं इससे, नहीं तो आप इसी से पहले पढ़ लें। आपको क्या करना है, यहाँ पे देखेंगे कि आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे बहुत सारा चीज़ जो है बहुत सारी बुकों में नहीं छपे रहता, तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से डीप नॉलेज करेंगे तो आप आराम से पढ़ लेंगे। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे तथ्य दिए हुए हैं। अगर हम इसके देखिए, ये अच्छी मोटी पुस्तक है पहली बात। देखिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ का भूगोल, यहाँ पे देखिए जो बुक इन्होंने लिखा है वही बुक जो है वो ये है, एल एन वर्मा। यहाँ पे देखिए इसमें बस इसको क्या है छोटा सा बताया गया है, लेकिन इसमें क्या है विस्तार पूर्वक है। आप देखेंगे तो एल एन वर्मा है और यहाँ पे भी देखिए एल एन वर्मा जी है जिन्होंने ये पुस्तक लिखा है। इसके बाद अगर हम देखिए यहाँ पे अगर हम इसके भूगोल की बात करें तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे पूरा चीज़ बताया है। और इसके साथ जैसे कि इसको और अच्छे से पढ़ना है तो आपको जो मैं बुक बताया उससे आप पढ़ सकते हैं। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं बाकी बुक के बारे में भी आपको बता दूंगा। फ़िलहाल देखेंगे तो आप देखिए ये सब पुस्तक है और इसमें जो डाटा है दिया हुआ है, चाहे आप मतलब किसी भी प्रकार से आप पढ़े, बहुत अच्छी बुक है ये। और एक प्रकार से आप इसको एक बार पढ़ना ही पड़ेगा आपको, तभी जो आपको जो माइंड है वो आपका क्लियर होगा। क्योंकि देखिए हम शॉर्टकट, जितना शॉर्टकट चीज़ें अपनाएंगे उतने हम असफल होते जाएंगे। इसी कारण आप एक बार इस बुक को ज़रूर पढ़िए। बड़ी बहुत मोटी बुक है परंतु ये बहुत ही ऑथेंटिक बुक है, इस आप बुक का ज़रूर अध्ययन करें। साथ ही साथ आप ऑब्जेक्टिव बुक रखें और साथ ही साथ इसके साथ साथ इन बुक देखिए यहाँ पे ये बुक है, इतनी सारी बुक आपको पढ़ना है। अगर आप चाहेंगे तो मैं इन सभी बुकों के बारे में भी बताऊंगा। फ़िलहाल मैं सिर्फ इसी बुक के बारे में बताया हूँ क्योंकि यहाँ पे देखिए इतनी जो बुक है उस ये उसमें ये सब दिया हुआ है, ठीक है। तो आप इन सब बुकों के बारे में बात कर सकते हैं। साथ ही साथ आप एक ऑब्जेक्टिव बुक रखें, बहुत सारी पब्लिकेशन की बुक निकलती है ऑब्जेक्टिव बुक। और साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि इसमें जैसे आपको समझ नहीं आएगा, जो नए स्टूडेंट है कि इसमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, तो आप कोई भी एक पब्लिकेशन की छत्तीसगढ़ की बुक ले सकते हैं। बेस्ट रहेगा हरिराम पटेल सर की जो बुक आती है वो बुक बहुत अच्छी रहती है, आप वहाँ से उसको ले सकते हैं। तो ये जो है छत्तीसगढ़ के लिए विशेषकर मैं आपको बुक बताया हूँ, तो आप देखें, अगर आपको अच्छा लगा तो आप बिल्कुल इसे ले।
तो आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।